भारत की आज़ादी के पिछहत्तरवें वर्ष में सीआरपीएफ की तरफ से साइकिल महारैली का आयोजन किया गया, जिसे सीआरपीएफ डीआईजी ओप्स के कार्यालय एमआईडीसी गढ़ से महाराष्ट्र के राज्यपाल भरत सिंह कोश्यारी ने कल 12 अक्टूबर को सुबह 9 बजे हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
यह साइकिल रैली लगभग 1000 किलोमीटर की यात्रा करते हुए देश के विभिन्न शहरों ब्रह्मपुरी, उमरेड, nagpur, करानिया, अमरावती, दरियापुर, अकोला, मलकापुर, भूसावल, चोपाड़ा, वरुल, कुकर मुंडा, डेडियापाड़ा से होते हुए 26 अक्टूबर को केवड़िया स्थित statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की प्रतिमा पर श्रद्धांजलि पुष्प अर्पित कर समाप्त होगी। इस साइकिल रैली में सीआरपीएफ के जवान और महिलाएं शामिल हैं, जो सभी देशवासियों को देशभक्ति के साथ साथ स्वस्थ जीवन के लिए जागरूक कर रहे हैं। Manas Ranjan DIG of CRPF Gadchiroli ने सभी देशवासियों से अनुरोध किया है कि इस साइकिल रैली में शामिल होने वाले सभी सीआरपीएफ के जवानों और महिलाओं का हौसला बढ़ाएं और अपने क्षेत्र से साइकिल रैली गुजरने पर उन्हें सहयोग करें। सीआरपीएफ की एडीजी दक्षिण जोन ने राज्यपाल भरत सिंह कोश्यारी का स्वागत किया और सीआरपीएफ के इतिहास के बारे में अवगत कराया। इससे पहले सीआरपीएफ पश्चिम क्षेत्र के आईजी रणदीप दत्ता पीएमजी ने राज्यपाल महोदय का अभिवादन किया और सीआरपीएफ के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के योगदान की सराहना की और मानस रंजन डीआईजी ऑप्स गडचिरोली ने राज्यपाल महोदय को धन्यवाद दिया। राज्यपाल ने सीआरपीएफ जवानों के साथ जलपान किया और उनसे वार्तालाप किया। इस मौके पर सीआरपीएफ और सिविल के सभी उच्च अधिकारी मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।